जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने ही बैक यूट्यूब चैनल prediction raja में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे अफगान ओडीडी कप का जो फाइनल मुकाबला खेला जाएगा HS vs PAL के बीच में, इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दूं, अभी जो हम बात करेंगे वो अपना एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होंगे उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाला है। टेलीग्राम चैनल पर जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा। इसी वीडियो के चले जाइएगा कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको दिखेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना है। अब आइए हम बात कर लेते हैं मैच को लेकर। सबसे पहले हम बात करेंगे विनिंग परसेंटेज ज़्यादा किसके हैं, तो यहाँ पे एचएस की टीम फेवरेट रहने वाली है और इन्होंने ग्रुप स्टेज में चार में से चार मैच विन की है। वहीं अगर हम बात कर लेंगे पीएल को लेकर तो ये सिर्फ चार में से एक मैच विन की है। अब यहाँ पे एचएस की टीम फेवरेट रहेंगी, लेकिन टर्म्स एंड कंडीशन में ये भी आता है कि पीएल के जो कुछ बड़े प्लेयर हैं वो क्या फिर इस मैच में वापसी करेंगे कि नहीं करेंगे। फाइनल मैच है, दोनों हो सकते हैं कि अपने बेस्ट प्लेइंग इलेवन के साथ उतरे, और अगर दोनों टीम बेस्ट प्लेइंग इलेवन के साथ उतरती है तो फिर आपको अच्छा खासा मुकाबला देखने को मिल सकता है। अगर हम बात कर लेंगे विनिंग परसेंटेज को लेकर तो यहाँ पे एचएस की टीम की विनिंग चांसेस हैं वो सेवेंटी टू परसेंट के आसपास है। वहीं अगर हम बात करेंगे पीएएल को लेकर तो इसके विनिंग चांसेस यहाँ पे ट्वेंटी एट परसेंट के आसपास रह जाती है। अगर हम बात कर लेंगे यहाँ पे पिच रिपोर्ट को लेके तो एचएस की टीम अगर पहले बल्लेबाजी करती है तो आपको बोर्ड पे दिख सकते हैं दो सौ साठ के आसपास का टारगेट। अगर पीएल की टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो आपको दिख सकते हैं बोर्ड पे दो सौ पच्चीस के आसपास का टारगेट, अगर कुछ अनएक्सपेक्टेड ना हो तो। आइए हम देखते हैं दोनों टीम ने लास्ट के मैच में प्रदर्शन कैसे किया है, फिर हम देखेंगे कि दोनों टीम के जो बड़े बड़े प्लेयर हैं उनके लास्ट पांच मैच में कैसे dream11 के पॉइंट्स रहे हैं, फिर हम देखेंगे अपनी फैंटेसी का टीम। तो यहाँ पे अगर हम बात कर लेंगे H S versus P A L का जो लास्ट मैच खेला गया तो वहाँ पे देखिए क्या हुआ था। एच एस पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे खड़ा किए थे दो सौ अंठानवे रन, जबकि इसके बड़े दो प्लेयर नहीं खेल रहे थे। सादिक अटल 73 किए थे, इब्राहिम जादरान पाँच रन किए थे, बहीर शाह 75 किए थे, टैलेंटेड प्लेयर हैं। अगर आप बहीर शाह के लास्ट पांच मैच का स्कोर देखोगे तो पिछले मैच में इन्होंने बल्लेबाजी किया ही नहीं था, उससे पहले 95, फिर 63, फिर 64, लेकिन ये टेस्ट वाला फेज चल रहा था वहाँ पे। अगर हम बात कर लेंगे अफजल जजय जो कि कैप्टनसी कर रहे थे अड़सठ किए थे, आसिफ मूसा जय अड़तालीस किए हुए थे, आई अहमद जय पाँच, अब्दुल रहमान छः और बिलाल अहमद यहाँ पे जीरो रन किए हुए थे। गेंदबाजी में सिरजाद विकेटलेस किए थे, बिलाल समीर डेथ में आकर अच्छा गेंदबाजी किए हुए थे, तीन विकेट मिला था इनको। अमीर हमजा जीरो विकेट लिए थे, अब्दुल्ला जीरो विकेट, समीउल्लाह सिनवारी को दो विकेट मिला था, सईदुल्लाह कमल विकेटलेस गए थे और सबीर नूरी एक ओवर में ग्यारह रन दिए थे। बात करेंगे बल्लेबाजी में अब्दुल मलिक इंसाउल्लाह दोनों जीरो पे चले गए थे। एन मसूद जो स्टार्टिंग का स्पेल डालता है ना भाई, बहुत तगड़ा डालता है। अगर एन मसूद और फरीद मलिक के स्टार्टिंग के पाँच पाँच ओवर का स्पेल डालते तो कतई आसान नहीं होगा टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज को रन करना। बात करेंगे शब्बीर नूरी को लेके तो इन्होंने लास्ट मैच में अच्छा स्कोर किया हुआ था, उससे पहले अगर आप जाकर देखोगे तो कोई भी ऐसा टॉप क्लास का इनिंग इन्होंने खेला नहीं था। रहमत शाह सिक्सटीन रन किए हुए थे, इस टीम की सबसे तगड़े बल्लेबाज में से एक। फिर आपको दिख जाएंगे सईदुल्लाह कमल, लगातार इनके बल्ले से रन निकल रहे। सिमरुल्लाह सिनवारी दो रन किए थे, यूसुफ शाह दो रन किए हुए थे, जीरो रन किए थे, अब्दुल्ला तनीवाल फोर्टीन रन किए थे, अमीर हमजा यहाँ पे लास्ट में आकर ट्वेंटी एट रन किए हुए थे।
गेंदबाजी में ध्यान दीजिएगा, निजात मसूद को तीन विकेट मिला था, अब्दुल रहमान विकेटलेस गए थे, जियाउर रहमान को एक विकेट मिला हुआ था, आसिफ मुसाजय विकेटलेस गए थे और खलील गुरबाज को यहाँ पे तीन विकेट मिला हुआ था। डेथ बॉलिंग को लेकर बात कर लेंगे तो इधर आपको दिखेंगे सैयद सिरजाद, बिलाल समी, कभी कभार आपको दिख सकते हैं यहाँ पे अमीर हमजा का भी एक या दो ओवर का स्पेल। अगर हम बात कर लेंगे पी ए एल का, तो अगर फरीद मलिक खेलेंगे तो आपको वो दिखेंगे, निजात मसूद दिख जाएंगे और इनके साथ आपको दिख सकते हैं डेथ में गेंदबाजी करते हुए जहीर खान खेलेंगे तो वो भी डाल सकते हैं, या फिर अगर यही गेंदबाजी आक्रमण खेलती है तो खलील गुरबाज भी आपको डेथ में गेंदबाजी करते नजर आ सकते हैं। अब आइए हम देखते हैं दोनों टीम का जो है वो पॉइंट्स dream11 में लास्ट के पांच मैच में कैसा रहा है कुछ बड़े प्लेयर सबका। आसिफ जजा ने लास्ट के तीन मैच में 87, 43 और 20 पॉइंट्स दिए। फिर आई जदरान 18, 139, 73, 47, 26 पॉइंट दिए। एन मसूद ध्यान दीजिएगा 111, 45, 105, 29 पॉइंट्स दिए। समीउल्लाह शिनवारी 56, 674। अब तो गेंदबाजी अच्छे खासे डाल रहे हैं, इसको आप लोग जरूर मिनी जीएल जीएल में कैप्टन वीसी कंसीडर कर सकते हो। सईदुल्लाह कमल 116, 72, 86, 13। उसके बाद रहमत शाह 23, 76, 13, 40, 54। S Shirzad 4, 128, 44, 50, 10। Z Akbar 29, 95, 146, 147। S Noori 15, 32, 34। Zaheer Khan 87, 31, 80। I Jannat 9, 175, 44। Bahir Shah 91, 16, 14, 64, 35। Gulbadin Naib खेलेंगे मिनी जीएल जीएल एसएल सभी जगह आप कैप्टनसी दे सकते हो। इन्होंने लास्ट के पांच मैच में जो dream11 के पॉइंट्स दिए हैं वो कुछ ऐसा है, 118, 57, 20, 31, 24। बिलाल सामी 67, इसके अलावा ए मुसाजा 115, 34, अमीर हमजा 39, 978, हजरतुल्लाह जज़ाई खेलेंगे मिनी जीएल जीएल एसएल में भी कंसीडर कर सकते हो। हार्ड हिटर बल्लेबाज चल गए तो 30 से 35 बॉल में अपना काम कर देंगे। 26, 22। उस्मान घनी 20, 5, 1, 28, Najibullah Zadran 22, 44, 17, 69, 83। वाइसा 24, 4, 71, 12। इसके अलावा भी आपके सामने स्टेट्स हैं, इसको भी आप, आप लोग जाके एक बार देख लीजिएगा। अब हम आइए बात करते हैं अपनी फैंटेसी टीम को लेके। उससे पहले नूरी का आपको मैं एक बार फिर से बता दूं, 49, 31, 165, 103, 37। तो नूरी भी टच में नजर आ रहे हैं, इसको भी आप लोग कंसीडर कर सकते हो। अगर हम बात करेंगे dream11 team को लेकर तो मैंने विकेट के पीछे ए जजाई को लिया हुआ है, उसके अलावा बैटिंग में रहमत शाह को लिया हुआ है, फिर मैंने आई जदरान को लिए, उसके बाद मैंने अपनी टीम में जगह दी हुआ है यहाँ से आई जन्नत को। आप लोग यहाँ पे एस अटल को ट्राई कर सकते हो, एस नूरी को ट्राई कर सकते हो, बी शाह को भी ट्राई कर सकते हो, टैलेंटेड हैं। और अगर यहाँ से घानी और जजाई खेले तो फिर आप लोग इस दोनों को भी कंसीडर कर सकते हो। इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है, आपको अच्छा खासा पॉइंट निकाल के कभी भी दे सकते हैं। अब ये बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। गुलबदीन नईब खेलेंगे, मस्ट पिक होगा, अगर नहीं खेलेंगे तो हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। पहला मैं पिक करूंगा यहाँ से अपनी टीम में ए हमजा को, दूसरा मैं सईदुल्लाह कमल को। अब देखिए यहाँ पे आप ट्राई कर सकते हो सिनवारी को, लेकिन मैंने फिलहाल के लिए सिनवारी को नहीं लिया हुआ। आगे देखते हैं बॉलिंग सेक्शन में। बॉलिंग में जहीर खान खेलेंगे, हमारे लिए मस्ट पिक हो जाएंगे। सलीम साफी खेलेंगे तो हम जरूर ट्राई करेंगे। फिलहाल मैंने सैयद सिरजाद को लिया हुआ है। फरीद मलिक खेलेंगे तो मैं इसको भी लेके जाऊंगा।
उसके बाद मैंने एन मसूद को लिया हुआ है, उसके बाद मैंने अपनी टीम में जेड अकबर को जगह दिया हुआ है। मैं यहाँ पे बिलाल समी को भी लेके जाऊंगा अगर इनका पहला गेंदबाजी आएगा तो। फिलहाल के लिए मैंने सिनवारी को यहाँ से कंसीडर किया हुआ है, करीम जन्नत खेलेंगे, इसको भी हम लोग लेके जाएंगे। यही दिक्कतें हैं ना कि यहाँ पे कौन प्लेइंग इलेवन में रहेगा वो कन्फर्मेशन हमारे पास फिलहाल नहीं है, इस वजह से मैंने अपनी टीम में फिलहाल बी समी को जगह दिया हुआ है। अब देखिएगा मेरा टीम प्रीव्यू। अगर हम बात कर लेंगे यहाँ पे विकेट के पीछे तो ए जज़ाई को मैंने जगह दी है, उसके अलावा रहमत शाह को दिए हैं, आई जदरान को दिए हैं और आई जन्नत को लिए हुए हैं। ऑलराउंडर में सिनवारी, हमजा, सईदुल्लाह कमल को लिया हुआ है। बॉलिंग में सिरजाद, जेड अकबर एंड मसूद और बिलाल समी को लिया हुआ है। आप जब देखोगे यहाँ पे तो आपको यहाँ पे दिखेगा एच एस का मेरी टीम में फिलहाल चार ही प्लेयर और यहाँ पे सामने वाली पी ए एल का आपको दिख जाएंगे यहाँ पे टोटल सात प्लेयर। तो क्या राजा आपने तो यहाँ पे बोला था एच एस की टीम चार में से चार मैच विन करके आ रही है। तो देखो दोस्तों यहाँ पे जो हम लोग टीम तैयार करेंगे तो वहाँ आप बैलेंस्ड एचएस के फेवरेट में बना ही नहीं पाओगे टीम, बेहतर टीम। तो इसी वजह से मैं लाइनअप का वेट करूंगा और लाइनअप के बाद मुझे लग रहा है कि मेरी टीम में ज़रूर चेंजेस करने पड़ेंगे, तो जो भी चेंजेस करना पड़ेगा उसका अपडेट्स आपको टेलीग्राम पे मैं फाइनल टीम में दे दूंगा। बात आती है कैप्टन वीसी को लेके, तो कैप्टन वीसी आप लोग गेंदबाजी से प्रीफर कर सकते हो, प्लस आप ऑलराउंडर में चाहो तो इन तीनों के साथ जा सकते हो। बल्लेबाज में भी आप लोगों के पास ये तीन अच्छे ऑप्शन दिखेंगे। फिलहाल के लिए मैंने अपनी टीम में कैप्टनसी दिया हुआ है यहाँ से जेड अकबर को और वीसी मैंने अपनी टीम का दिया हुआ है यहाँ से एन मसूद को, क्योंकि एन मसूद रिसेंटली ऐसे गेंदबाज हैं जो नया बॉल से विकेट लेना जानते हैं। ये मेरा टीम फिलहाल फाइनल है सभी एप्लीकेशन पे। अगर कोई चेंजेस होगा तो उसका अपडेट्स मैं आपको टेलीग्राम पर दूंगा। साथ में कुबेरा का डियो और क्विंटोपिक्स भी आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। साथ में आप लोग कोशिश कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा मिनी जीएल और जीएल खेलने का इन सब मैचेस में। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। साथ में अभी हमारे जो है वो अच्छे फेज़ नहीं चल रहे हैं, तो उम्मीद करेंगे ये भी फेज़ जल्दी से चला जाए और हम लोग अच्छे दौर में जब हमेशा रहते हैं वो फेज़ में जल्द से जल्द चले जाएं। आप लोग का सपोर्ट रहा तो हो सकता है कि यही मैच वो है जहाँ से हम लोग अच्छे दौर में एंट्री ले लेंगे।